Hey everyone, hope you are doing well. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर भुर्जी। हम पनीर भुर्जी बहुत ही अमेजिंग और अलग तरीके से टेस्टी बनाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने चॉपर ले लिया है। तो पनीर भुर्जी बनाने के लिए मैंने जो सब्जियाँ लगती है वो सब्जियाँ भी ला के रखी थी। और ये देखिए, मैंने सबसे पहले यहाँ पे प्याज ले लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटो, कैप्सिकम, मिर्ची और सारी सब्जियों को मैंने यहाँ पे बारीक कट कर लिया है। तो सबसे पहले प्याज को मैं कट कर रही हूँ, मैं बारीक बारीक कट कर रही हूँ। तो ये देखिए, आप चाहे तो इसको ग्रेवी भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप चॉपर में मतलब चॉप करेंगे तो अच्छा रहेगा। और ये देखिए, मैं यहाँ पे टमाटो को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। तो टमाटर आप देख सकते हैं, मैंने टमाटर को भी कट करके तैयार कर लिया है। टमाटर की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रखी है ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छी बने। तो मैंने यहाँ पे टमाटो लिया लिया है। अभी कैप्सिकम है, मैं कैप्सिकम को भी बारीक बारीक कट कर ले रही हूँ। मैंने तीन सब्जियों को लिया है जो सबसे ज़्यादा टमाटर है। तो आप चाहे तो टमाटर के सबकी क्वांटिटी सेम रख सकते हैं, लेकिन ये देखिए अभी मैंने एक कम पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लहसुन ले लिया है, अदरक और मिर्ची तीनों चीज़ों को ले लिया है, उसको कूट लूँगी। इसकी पेस्ट बना के अभी हमारी तैयार हो चुकी है, देखिए। और ये पेस्ट को हम यहाँ पे साइड में रख देंगे। और अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पे जाते हैं कि मैंने यहाँ पे दो करीबन 200 ग्राम जितना पनीर ले लिया है और ये पनीर को मैं यहाँ पे ग्रेट कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं पनीर को ग्रेट कर लूँगी। ये आप चाहे तो इसको हाथ से भी मसल के इसे पनीर का ये जो है बुक्का जैसा कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने पैन ले लिया है। पैन में मैं यहाँ पे एक चम्मच तेल लूँगी। तेल अभी गर्म होने के बाद देखिए एक चम्मच मैंने घी भी लिया है और तेल और घी दोनों गर्म हो जाए उसके बाद में यहाँ पे जीरा डाला है। और हमने जो पेस्ट बना के तैयार की थी वो पेस्ट मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ। और ये पेस्ट को हम थोड़ा सा भून लेंगे। ये भूनने के बाद यहाँ पे हमने चॉप्ड यहाँ पे प्याज डाल देंगे और प्याज को भी अच्छे से भून लेंगे। थोड़ी गोल्डन ब्राउन होने के बाद यहाँ पे कैप्सिकम डालेंगे। तो ये देखिए हमारी प्याज अच्छे से भुन गई है। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी कैप्सिकम। तो ये कैप्सिकम वो भी हमें पाँच मिनट तक थोड़ा भून लेना पड़ेगा ताकि इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। तो ये देखिए, अगर आप प्रोसेस जो है थोड़ी फास्ट हो जाए तो उसके लिए हम यहाँ पे नमक भी डाल देंगे। और पनीर भुर्जी में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन। अगर आप चाहें तो बेसन स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बेसन डालेंगे एक चम्मच तो इसकी जो फिट मतलब ग्रेवी जो है वो अच्छी बनेगी, गाढ़ी बनेगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक अभी मैंने चॉप्ड टमाटो भी डाल दिए हैं और ये टमाटो सॉफ्ट होने तक हम इसको भून लेंगे।
और अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक जो है आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल दीजिएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है और हम अभी अच्छे से भून लेंगे और ग्रेवी को थोड़ा पका लेंगे। मैंने ढक के करीबन पाँच से सात मिनट तक के लिए रख दिया है और पाँच से सात मिनट के बाद आप देखिए ग्रेवी कितनी अच्छी गाढ़ी हो गई है। मतलब अब ये देखिए, अब हम यहाँ पे मसाले कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच हमारे जो रेड मिर्च पाउडर होता है नॉर्मल वाला वो डाला है। और एक चम्मच मैंने आधी चम्मच मतलब हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच किचन किंग मसाला डाला है। दो चम्मच हम डाल देंगे धनिया जीरा पाउडर और ये सारी चीज़ों को हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को ग्रेवी के अंदर मिला लेंगे। तो अभी देखिए सारे जो मसाले हैं अच्छे से भून रही हूँ मैं ताकि इसका फ्लेवर जो है सब्ज़ी में अच्छे से निखर के आए। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे कसूरी मेथी। तो मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी डाल दिया और एक चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे फ्रेश क्रीम क्रीम। तो क्रीम डालने से हमारी जो पनीर की सब्ज़ी में जो है रिचनेस बहुत ही आ जाएगी और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब ये देखिए, मैंने यहाँ पे भून लिया है ग्रेवी को अच्छे से और भूनने के बाद हम यहाँ पे डाल देंगे ग्रेटेड पनीर। तो ये देखिए मैंने कम से कम 200 ग्राम पनीर लिया है। ये कम से कम तीन से चार लोगों के लिए करीबन हो जाएगा। तो अब ये देखिए मैंने ग्रेवी को अच्छे से पनीर के साथ मिक्स कर ले रही हूँ और अभी मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि अभी हमारी जो पनीर भुर्जी है कितनी ही अच्छी लग रही है और मैं अभी इसको हमारी सर्विंग प्लेट में ले लूँगी। तो अब देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे सर्विंग प्लेट में हमारी ये पनीर भुर्जी को ले लूँगी, सब्ज़ी को। और फ्रेंड्स, ऊपर से मैं यहाँ पे थोड़ा सा धनिया डाल दूँगी सर्विंग के लिए ताकि हमारी जो सब्ज़ी है दिखने में अच्छी लगे। तो ये देखिए मैंने सब्ज़ी को यहाँ पे सर्विंग प्लेट में ले लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Cooking व्लॉग में। Bye bye.